नमस्कार, आप देख रहे हैं हमारी खास पेशकश। मैं हूं आपके साथ तिलक चावला। आज बात होगी बेहद दिलचस्प मुद्दे की। लगातार वो मुद्दा जो News World India आप तक लेकर आ रहा है, इस मंच के जरिए हम बीजेपी कांग्रेस के उन बागियों को न्योता दे रहे हैं अपनी बात रखने का, जिनका टिकट कट गया, जिनको टिकट की उम्मीद थी लेकिन उनका टिकट काट लिया गया। भाजपा के घर के भीतर कई सीटों पर डैमेज कंट्रोल कर लिया गया और कहीं पर बगावत के बोल तेज सुनाई दे रहे हैं। बगावत का अंदेशा वैसे बीजेपी को पहले भी था, कई प्रत्याशियों का चयन अंतिम वक्त में किया गया। फिर भी कुमाऊं में जो मौजूदा छह विधायकों के टिकट काटे गए हैं, वहां विद्रोह की आवाज सुनाई दे रही है। नाराजगी ने प्रदेश नेतृत्व के ऊपर आरोप तक लगाने वाले नेताओं की अब कमी नहीं है। अल्मोड़ा, काशीपुर विरोध के स्वर अब ठंडे पड़ गए हैं, लेकिन द्वाराहाट, लाल कुआं, लाल कुआं जिसका आज हम जिक्र करने जा रहे हैं, भीमताल, कपकोट, रुद्रपुर में बगावती झंडा बुलंद है और छह में से पांच विधायक पार्टी के साथ खड़े हुए नजर आ रहे हैं। मगर रुद्रपुर में हालात यह है कि राजकुमार ठुकराल बगावत का बिगुल बजा चुके हैं। नैनीताल जिले के लालकुआं सीट का आज मैं जिक्र कर रहा हूं, जहां पर बीजेपी ने सिटिंग विधायक नवीन दुमका का टिकट काटकर मोहन सिंह बिष्ट को जो है प्रत्याशी बनाया। दुमका से नाराजगी जताई तो नगर पालिका के पूर्व चेयरमैन पवन चौहान ने पार्टी छोड़कर निर्दलीय चुनाव लड़ने का ऐलान कर दिया। और पवन चौहान इस वक्त खुद हमारे साथ मौजूद हैं, जो अपनी बात रखना चाह रहे हैं इस पूरे विषय को लेकर। पवन चौहान जी, बहुत बहुत स्वागत है News World India में आपका।
धन्यवाद सर, आपका भी।
कैसे हैं पवन जी आप?
बहुत बहुत बढ़िया हूं सर।
तो आपने नाराजगी जाहिर की है और बगावत का बिगुल बजा दिया, सुनने में आया, किस बात को लेकर नाराज हैं आप?
देखिए, मैं तीस साल से भारतीय जनता पार्टी की सेवा करता आया हूं, तन मन धन से, जिसको खून से सींचा जाता कहते हैं।
जी,
और ऐसे में हम भी पढ़ाते थे उनकी तरह के दुनिया से अलग संगठन है, इनकी अपनी रीति नीतियों पर चलता है, कार्यकर्ता आधारित पार्टी है, देवतुल्य कार्यकर्ता कहा जाता है।
लेकिन जितना कांग्रेस से बुरी स्थिति इन्होंने कर दी, दो घंटे पहले अन्य दलों से लोगों को लाते हैं, अपने कार्यकर्ता जो जीवन भर दरी बिछा के मर जाता है उसको भगा देते हैं और वह उसको टिकट थमा दे रहे हैं।
हम्म।
ये कौन सा संगठन है? ये कम से कम वो कहते थे कांग्रेस एक परिवार को चलाने वाले, एक परिवार चलाने वाला संगठन है। ये तो उससे भी, इसके तो ठेकेदार बहुत हो गए हैं, उसका कम से कम एक ठेकेदार है।
जी।
इस संगठन के Uttarakhand में तो नया ठेका हो गया है। मैं मैं 2012 से टिकट मांगता हूँ, 2012 में टिकट नहीं मिला, हम बागी नहीं बने।
हम्म।
2017 में टिकट नहीं दिया, हम बागी नहीं बने। हम 22 में भी बागी क्यों बनते? क्योंकि परिवार तो परिवार होता है, लेकिन परिवार के लोगों ने तो आज तक मेरे को फोन पर बात नहीं की, और अब तो करने का औचित्य नहीं, अब तो मैं मानने वाला नहीं हूँ, क्योंकि जनता जनार्दन ने मेरी बहुत बड़ी पंचायत की है, उस पंचायत में तय कर दिया कि मैं यहाँ का विधायक तय कर दिया मेरे को।
लेकिन पवन जी, नाराजगी की कोई तो वजह होगी ना।
जी।
आप, क्योंकि आपने कहा कि बगावत, बगावत मैंने पहले भी नहीं की, मैंने कई बार टिकट मांगा नहीं मिला, लेकिन अब आपने बगावत क्यों की?
नाराजगी
कुछ तो वजह होगी।
अब इसलिए की ना, बिल्कुल भाई, हमारा लोग फोन नहीं उठाते थे जब हम टिकट के लिए किसी से संपर्क, भाई हमारा कोई ऐसा तो कोई आका था नहीं कि भाई कोई स्पेशल कोई आका मेरी लड़ाई लड़ता हो। मैं तो जनता का नेता हूँ, जनता के दम पर टिकट मांगता हूँ।
आपने किसको, आपने किस, किस नेता से बात की, किस किस नेता से बात की?
सभी से करता था जो हमारे से हमारे बड़े नेता है प्रदेश के, उनको सभी करता। मैं नाम टीवी चैनल पर नहीं ले सकता, लेकिन मैंने सभी से संपर्क किया।
नहीं पवन जी, अब तो आपने भाजपा का दामन छोड़ दिया ना, आप अभी भी कह रहे हैं कि जिन्होंने आपको धोखा दिया आप उनका नाम भी नहीं ले रहे।
नहीं कोई बात नहीं, मेरा व्यक्ति कोई बात नहीं, मैं, मैं भारतीय पार्टी के शीर्ष नेतृत्व प्रदेश के, मैं सबकी बात कर रहा हूँ।
हम्म,
मेरे फोन पर जवाब देने का उचित नहीं समझा, हमारा फोन नहीं उठाया। आप हमें कह रहे हैं कि तीन महीने तक अभी टाइम नहीं मिल पा रहा है बात करने का, और लोगों को बाहर से पकड़ करके ला करके तुम वहां ज्वाइन करा रहे हो, तो यहाँ कितना यहाँ चैनल बनाया था, क्यों कह रहे थे कार्यकर्ता बताएंगे, हम सर्वे करवा रहे हैं, हमारे लैपटॉप पर एक एक जानकारी होती है, जो जो सही होगा, जिसका मूल्यांकन ठीक निकलेगा उसको टिकट देंगे। तो क्या हुआ उसका, उन कार्यकर्ताओं का क्या हुआ, वो देवतुल्य कार्यकर्ताओं का क्या हुआ?
हम्म।
वो पैनल वाले नाम तो एक भी नहीं आए, उनमें आ जाते किसी को मिल जाता।
आप धोखा हुआ, आपके साथ धोखा हुआ,
जी बहुत बड़ा धोखा, मेरे साथ नहीं, पार्टी के जिन लोगों ने और जो बेचारे आज मजबूरी में प्रचार में भी आएगा उनको भी लग रहा है कि ये अच्छा नहीं किया है।
अच्छा नहीं किया। लेकिन आपको लगता कि लालकुआं सीट का अगर मैं जिक्र करूं, यहां से खुद पूर्व मुख्यमंत्री HarishRawat चुनावी रण में ताल ठोक रहे हैं, इससे बीजेपी को नुकसान?
जी। ये मेरा सौभाग्य है, ये मेरा सौभाग्य है। मैं हरि पूर्व मुख्यमंत्री HarishRawat जिनको कांग्रेस यहाँ कहते हैं बहुत बड़े, उनको हराने जा रहा हूं, ये मेरे लिए बहुत बड़ी बात होगी, मेरे लिए बहुत खुशी की बात है।
लेकिन आपको लगता, आपको नहीं लगता जिस पार्टी को आपने सींचा, जिस पार्टी के झंडे को आपने उठाया, आपके खड़े होने से उसको नुकसान होगा?
जी।
और हरीश रावत को वॉक ओवर मिल जाएगा।
अगर नहीं, मैं भारतीय जनता पार्टी की चिंता काहे को करूंगा? भारतीय जनता पार्टी ने मेरी चिंता नहीं की, भारतीय जनता पार्टी ने उन लोगों की चिंता नहीं की। भारतीय जनता पार्टी दो घंटे पहले ज्वाइन करा करके टिकट थमा दे रहे हैं और बेचारे जो दरी बेचारे वो भाग जा रहे हैं, उनकी चिंता भारतीय जनता पार्टी कहाँ कर रही है? ये तो भारतीय जनता पार्टी ने मुलायम सिंह और मायावती को भी पीछे छोड़ दिया है, जो इस तरह टिकट बांट रहे हैं। क्या था उस सर्वे का आधार? क्यों करा था ये ड्रामेबाजी? पहले कह देते ना कोई टिकट नहीं मांगेगा, हम जिसको देंगे वो लड़ेगा, पहले कह देते, हम नहीं मांगते।
सर, सर क्या ये सही था कि सर्वे में सबसे पहला नाम आप ही का था?
मैं नहीं कह रहा हूं, मैं कह रहा हूं मैं पीछे था, जिसका पहला था उसको दे देते। मैं सर्वे में आगे था, ये सही बात है, लेकिन हो सकता है मैं पीछे हूं, जो आगे था उसको दे देते।
किसका पहले था? हम्म
चार पांच लोग मांग रहे थे, उनमें से दे देते किसी को, सिटिंग एमएलए को दे देते। क्या सिटिंग एमएलए को दे दिया इन्होंने टिकट?
हम्म।
बगावत के सुर नहीं उठते।
लेकिन पवन जी, ऐसी स्थिति में आपको कि जब बीजेपी को नुकसान पहुंचेगा आपके खड़े होने से, तो हरीश रावत की राह आसान हो जाएगी।
जी नहीं नहीं, मैं आपको पुनः दोहरा दूं, हरीश रावत जी ने इतिहास रचा है Uttarakhand में और सबसे ज्यादा चुनाव हारने का। इस देश के अंदर कोई इतना चुनाव कोई नेता नहीं हारा होगा जिन्हें माननीय हरीश रावत जी हारे हैं। और इस बार भी ये, ये एक बहुत बड़ा और रावत जी चुनेंगे और संन्यास लेकर के वो कुछ और ही दुकान चलाएंगे, राजनीति नहीं करेंगे, अब
अच्छा, तो आप राजनीति से संन्यास दिलाकर रहेंगे हरीश रावत को?
दिला कर रहेंगे। तय कर दिया। मैं मैं कौन होता हूँ? यहाँ की जनता, इस कांग्रेस पार्टी ने तो वो जुल्म किया है, एक महिला के साथ, महिला का बहुत बड़ा अपमान किया है। महिला को टिकट दिया, उसको रुलाया, और वो महिला बेचारी यहाँ की एक सम्मानित महिला है, उसका उसका टिकट काटे बगैर उसको समझा लेते, बता लेते, उनसे पूछते जी, तो वो क्या होगा उनका?
पवन जी, पवन जी,
कांग्रेस और बीजेपी में अंतर क्या है?
उन्होंने तो उन्होंने तो संध्या जी को मना लिया, आप जिनका जिक्र कर रहे हैं,
जी चंदा जी ने नॉमिनेशन कर दिया भाई साहब,
लेकिन वो कह रहे हैं कि बाद में नॉमिनेशन वापस हो जाएगा। जैसे आपके लिए, आपके लिए लोग कह रहे हैं कि पवन जी वापस ले लेंगे नॉमिनेशन, नामांकन।
ऐसे कहते हैं। नहीं नहीं, मैं मैं अपनी तो कह सकता हूं, मैं नहीं लूंगा। संध्या जी की मैं नहीं कह सकता, मैं अपनी कह सकता हूं।
लेकिन आपको लगता है कि संध्या, संध्या जी जो है, उनका अगर वो निर्दलीय लड़ती हैं चुनाव तो हरीश रावत को नुकसान होगा?
देखिए, मैं मैं संध्या जी के बारे में कुछ नहीं बोलूंगा। मेरी कांग्रेस और बीजेपी से लड़ाई है। मैं कांग्रेस में
हम्म पवन जी,
उससे हम हरीश रावत जी, जी हरीश रावत जी को हम चुनाव हराने जा रहे हैं।
हाँ, रखिए अपनी बात।
हरीश रावत जी चुनाव हार रहे हैं।
नहीं नहीं, हरीश रावत, लेकिन, लेकिन ये चर्चाएं हैं कि पवन जी को नहीं, आपको आपके बड़े नेताओं से संपर्क हुआ किसी के साथ जब आपने नॉमिनेशन की बात?
भाजपा में किसी ने बात ही नहीं की, किसी ने बात ही नहीं की है। <laughs> वो उनको लग नहीं रहा, वो सोच रहे हम जीत गए।
तो पवन जी, आपने जिन बड़े नेताओं से संपर्क साधा, आज स्थिति ये आ गई कि आप पार्टी के खिलाफ हो गए, तो पार्टी भी तो अनुशासनहीनता के दायरे में लेकर आपको बाहर करेगी।
जी,
आप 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 हरक आप हरक सिंह रावत थोड़ी ना है कि आपको ले लेंगे दोबारा।
मैंने पा, पा, छोड़ दी पार्टी में, रहो क्या बाहर करेगी? नहीं नहीं, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, मैंने तो पार्टी छोड़ दी, मैंने त्याग पत्र दे दिया, मेरे को कहाँ बाहर करेगी अब?
हरक नहीं नहीं, बाहर करने का मतलब ये कि चुनाव लड़ने के बाद कोई वापस भी आ जाते हैं ना।
अरे भाई साहब, जब ये कांग्रेस को, इनको गाली बकने वालों को, मैं गाली तो थोड़ी बक रहा हूं किसी को, ये तो गाली बकने वालों को सिर पे बैठा ले रहे हैं।
किसको बिठाया गाली देने वालों को?
कौन, कौन जो कांग्रेस से आ रहे हैं, अन्य दलों से आ रहे हैं, वो क्या गाली नहीं बकते थे पहले हम लोगों को? गाली तो बकते थे भाई, कौन बकसता था?
हम्म।
हमारे दुनिया का इतना बड़ा नेता नरेंद्र मोदी को गाली बकते थे वो लोग, वो इनके यहाँ का आका बन जाते हैं, बहुत बड़े नेता बन जाते हैं।
हम्म। अच्छा, आ,
तो मैंने मैं, मैं, मैंने ऐसा कौन सा जुल्म कर दिया? मैं भी तो मैं तो चुनाव लड़ रहा हूं, मैं कोई आरोप नहीं लगा रहा हूं।
अच्छा पवन जी, पवन जी आप आप चुनाव लड़ते हैं, लेकिन दूसरी तरफ हरीशचंद्र दुर्गापाल भी नाराज बताए जा रहे हैं, संध्या जी भी नाराज हैं, आपको उसका फायदा मिलेगा?
जी, मैंने आपसे निवेदन किया कि ये जो रह रहा है वो उनका पारिवारिक मामला है। मैं चुनाव जीत रहा हूं, अच्छे अंतर से जीतूंगा, हरीश रावत जी दूसरे नंबर पर आएंगे, चुनाव हारेंगे।
हरीश रावत दूसरे नंबर पर आएंगे। लेकिन पवन जी,
जी जी जी,
आज जो स्थिति आपके सामने खड़ी हुई है, आप चुनाव में जा रहे हैं, लालकुआं की परिस्थिति अलग है, क्योंकि मैं खुद देखकर आया, आप भी जानते हैं कि ग्राउंड जीरो पर जाकर हम लोगों ने मुआयना किया, वहां यह स्थिति नहीं थी कि कौन चुनाव लड़ेगा, कल तक यह स्थिति नहीं थी कि हरीश रावत आकर यहां पर चुनाव लड़ेंगे।
जी। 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 जी जी।
अब दूसरी तरफ आप ये कह रहे हैं कि आप हरीश रावत को हराएंगे, ना आपके पास पार्टी का बल, ना आपके पास पार्टी का कैडर वोटर, तो फिर आप ये करेंगे तो करेंगे कैसे?
नहीं थी। जी।
आपके पास पार्टी का कैडर वोटर भी तो नहीं है, वो तो जो जिनको टिकट मिला उनको इनके साथ खड़ा है।
भाई साहब, मैं आपको बताऊं, वो जब जनता तय कर लेती है ना, जब जनता तय कर लेती है तो फिर वो सारे काम खुद कर लेती है। वो कैडर वोट भी मेरे साथ है। कल जो भीड़ थी मेरे यहाँ महापंचायत में, वो कहा था कैडर वोट तो था, वो वो कांग्रेस का भी कैडर वोट था, भाजपा का भी कैडर वोट था। मेरा तो अपना लालकुआं क्षेत्र में ऐसा है जैसे मैं अब चूंकि उनके 24 घंटे बीच में रहता हूँ, उनको पता है कि ये गरीबों के साथ रहने वाला व्यक्ति है, तो इसलिए मेरे को चिंता नहीं है।
हम्म।
कोई कैडर नहीं, कैडर वाले सब भाजपा और
आप तो, आप तो नगर पालिका के पूर्व अध्यक्ष भी रह चुके हैं, उसका फायदा क्यों ले?
जी जी, मैं भी रहा हूं, मैं भी रहा हूं, मेरी धर्मपत्नी भी रही है। हमने 10 साल के कार्यकाल में आज तक 5000 युवा युवतियों को मैंने नौकरी रोजगार पर लगाया है। कोई नेता Uttarakhand का कह सकता है क्या कि मैंने 5000 क्या 2000 लगाए, कह सकता है क्या?
हम्म।
मैं कहता हूं, सीना ठाक कर कहता हूं, भाषण में बोलता हूँ, लोग तालियां बजाते हैं, क्यों मैंने लगाए हैं।
हम्म हम्म।
मेरी पत्नी ने और मेरे कार्यकाल में इस लालकुआं शहर का हमने कायाकल्प किया है, हमने इसको अलग शीर्ष पर पहुंचाया है, हमें प्रथम पुरस्कार मिला है। जबकि यहाँ इतनी बड़ी चिमनी सेंचुरी की निकलती है, उसके बाद रेता निकलता है और फैक्ट्रियां हैं, जंगल है, तब भी हमने स्वच्छता का भी पहले नंबर पे आए हैं।
मोहन सिंह मोहन सिंह बिष्ट कैसे नेता लगते हैं आपको?
<laughs> मैं उस, मेरे को, मैं उस, उनके बारे में कुछ नहीं बोल सकता हूँ। मैं भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ हूँ। मोहन सिंह बिष्ट का क्या दोष है? वो तो टिकट मांगा, बेचारे को मिल गया, उनका क्या दोष है?
नहीं, अरे कहा आपका टिकट काट के उनको दे दिया, आप कह रहे हो उनके बारे में नहीं।
तो उन्होंने नहीं नहीं मैंने क्या उनके बारे में क्या, भाजपा चुनाव हार रही है, बस तीसरे नंबर पर है।
नहीं तो मोहन सिंह बिष्ट कैसे नेता है, आपसे मैं इतना जानना चाह रहा था, कैसे नेता लगते हैं आप?
नहीं, मोहन सिंह बिष्ट कैसे ही नेता होंगे, लेकिन तीसरे नंबर पर है। अब आप लगा लीजिए कैसे नेता है।
अच्छा, तो आपको इस बात का दुख है कि नवीन दुबका का टिकट काट दिया?
नहीं, मेरे को मेरा दुख है <laughs> मेरे को मेरा दुख है। मेरा ये कहना है कि पैनल जो बनाए गए थे, मैंने शुरू में आपसे अनुरोध किया कि पैनल बनाए गए थे, भारतीय जनता पार्टी दुनिया से अनोखा संगठन है, हम भी कहते थे, हम भी ऐसा ही समझते थे, भाषण मारते थे हम भी, अनोखा संगठन है, दुनिया से बड़ा संगठन है, हमारे कार्यकर्ता आधारित पार्टी है, कार्य देवतुल्य हमारे कार्यकर्ता है। तो पैनल तो उन्हीं के आधार पर बनाया गया था, इनके लोगों द्वारा बनाया गया था, जो कमेटी बैठी थी वो बैठी थी, फिर ये कहां से आ गए बीच में आ गए? तो इसका मतलब संगठन वो ऐसा नहीं है, गड़बड़ है। और यहाँ नहीं, हर जगह हो रहा है। आप वो और गढ़वाल में देख ले, आप नैनीताल में जो जो कांग्रेस से लड़े थे वो बीजेपी में है, जो बीजेपी से लड़े थे वो कांग्रेस में है। क्या है फिर ये? फिर अनोखा संगठन कहां से रह गया?
आपने आपने अजय भट्ट से बात की थी?
हाँ, मैंने की थी, वो हमारे सांसद है, हमने की थी उनसे, वो हमारे सांसद भी हैं, रक्षा राज्य मंत्री भी हैं।
तो क्या आश्वासन दिया था उन्होंने? क्या आश्वासन दिया आपकी?
आश्वासन तो दिया उन्होंने, कहा भी पैनल में आपका नाम है, बस हो गया, अब ज्यादा कहा बताता है बड़ा नेता, पैनल में नाम है कह दिया।
नहीं, आपके मैं नहीं, कुमाऊं में मैं देख रहा हूं सबसे ज्यादा बगावत का बिगुल वहीं फूक रहा है। अच्छा, हरीश रावत के आने से आपको क्या लगता है कि लाल कुआं का क्या समीकरण बदला है हरीश रावत के आने से?
हरीश हरीश रावत जी के आने से कांग्रेस ने अपने लिए गड्ढा खोद लिया है, क्योंकि इसलिए कि उन्होंने टिकटों का वितरण जब किया, पहली बात तो यह भारी स्वीकार नहीं है, ये नारा हमारा शुरू से लग रहा है, यहाँ की जनता लगाती है।
क्यों?
दूसरा, वो हरीश रावत जी जहां जाते हैं वो विघटन पैदा करते हैं। हरीश रावत जी ने कितनी बड़ी चाल खेली होगी, एक महिला को टिकट दिलवाया जो सम्मानित महिला थी, ब्लॉक प्रमुख रही है, जो वास्तव में एक अच्छे संस्कारों में पली बड़ी है, ऐसी महिला को टिकट दिया और फिर उस महिला का क्या हाल किया है, वो रो रो के बेचारी तड़प रही थी कि उनका उनका आपने वीडियो अगर देखा होगा तो क्या हाल था।
मैंने देखा।
हमने जब भाजपा छोड़ी थी तो हमें कितना कष्ट, हमें पत्थर रखा होगा हम जानते हैं।
कौन छोड़ता है?
लेकिन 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 पवन जी, चर्चा ये भी है कि हरीशचंद्र दुर्गापाल को तो हरीश रावत जी ने मना लिया, हरीश रावत जी को खुद ही हरीशचंद्र दुर्गापाल लेकर आए हैं।
कौन छोड़ता है? जी।
आप कह रहे हैं कि नुकसान हो रहा है उनको।
नहीं नहीं, मैं कह रहा हूं नहीं किसी को मना लें, हम कांग्रेस को बहुत ज्यादा मतों से चुनाव हराने जा रहे हैं, भाजपा तीसरे नंबर पर रहेगी। ये आज आपके चैनल पर बैठ के मैं कह रहा हूं, आप ध्यान रखेंगे इस बात का।
भाजपा तीसरे नंबर पर आएगी, पवन चौहान जी ये कह रहे हैं।
जी जी
लेकिन पवन जी, अब तो हरीश रावत के साथ हरीशचंद्र दुर्गापाल साथ उनके खड़े हो गए ना, उनके जोड़ीदार बन के खड़े हो गए।
जी, कोई बात नहीं,
तो आप, आपको नहीं लगता कि यहाँ पर सीधे तौर पर लड़ाई एक तरफा हो जाएगी?
नहीं नहीं, ऐसा नहीं होता है। देखिए, कोई किसी का, कोई किसी का भी ये राजतंत्र है, लोकतंत्र है, ये राजतंत्र नहीं है कि मैं यहाँ से एक ऐलान कर दूं कि मेरे कहने से कोई फला आदमी को ऐसा वोट दे देना, वो जब जमाने लद गए हैं। दुर्गापाल जी को यहाँ के लोग चाहते हैं, दुर्गापाल जी यहाँ के सज्जन पुरुष है, दुर्गापाल जी भले आदमी है।
नहीं, पवन जी, हरीशचंद्र दुर्गापाल, हरीशचंद्र दुर्गापाल भी तो टिकट मांग रहे थे ना वो, अब उनको नहीं मिला, लेकिन उनको हरीश रावत स्वीकार हैं।
हम मांग रहे थे ना,
आप कह रहे हैं कि उनके घर में आग लगी हुई है, उनको हरीश रावत स्वीकार हैं, वो खुलकर कह रहे हैं।
ठीक। अरे नहीं नहीं, मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं आग लगी है ना, वो संध्या का कोई वजूद नहीं है क्या भाई? वो जो संध्या को इन्होंने कुछ माना होगा तब तो टिकट दिया होगा ना।
हम्म,
संध्या के साथ क्या क्या इस प्रदेश की और इस विधानसभा की जनता नहीं देख रही है क्या? और, और वो रो रो के उनका बुरा हाल था। अरे उनको समझा लेते, उनको बात कर लेते, और आज समझा भी लेंगे तो यहाँ की जनता ने तो देख लिया ना इनके, चाहे भाजपा हो चाहे कांग्रेस हो।
हम्म, हम्म।
और हरीश दुर्गापाल जी अपने लिए वोट, जो उनको वोट दे देगा जरूरी है दूसरे के लिए दे देगा? नहीं देगा। और उनको कोई भी हो, उनको ये चाहिए, उनको ये चाहिए।
क्यों, उन्होंने तो निर्दलीय, निर्दलीय चुनाव जीता, दुर्गापाल जी ने तो निर्दलीय चुनाव जीता था।
हाँ जीता था, मैं तो खुद उनकी, मैं उनका कहाँ कह रहा हूँ, मैं तो कह रहा हूँ भले आदमी, अच्छे, अच्छे आदमी है, मैंने कहा मना किया
अच्छा, लालकुआं का मैं जिक्र करूं तो आपके पास कौन सा ऐसा मुद्दा है कि पवन चौहान जी को जनता वोट दे देगी?
जी।
कौन सा ऐसा मुद्दा लेकर जा रहे हैं?
मैं, मैं,
वो मुद्दा बतौर मुख्यमंत्री हरीश रावत कहेंगे कि मैं मुख्यमंत्री बनूंगा, लालकुआं को ये सब कुछ कर दूंगा। आप क्या करेंगे, क्या अलग करेंगे?
मैं स्वयं मुद्दा हूं, मैं 25 साल से 30 साल से लोगों की सेवा कर रहा हूं। मैंने कहा ना, मेरी पत्नी और मेरे चेयरमैन के कार्यकाल में कोई नेता कह देना, मैं चैलेंज कर रहा हूं, Uttarakhand का कोई, मैं दूसरी जगह की बात क्यों करूंगा, Uttarakhand का एक नेता कह दे मैंने 2000 लोग लगाए हैं, मैं बैठा हूं ना, मैंने 5000 मेरे पास लिस्ट ये रखे हैं, यहाँ यहाँ रखे चिट्ठे रखे हैं, वो सब जितने लगाए हैं। और मेरी औकात क्या थी, एक छोटा चेयरमैन तो था, आज मैं विधायक बनूंगा तो उनको नहीं पता मैं क्या करूंगा। हमने इस लालकुआं का कायाकल्प किया है, लालकुआं में कुछ होता ही नहीं था, हमने लालकुआं का वो नगर पालिका का मैंने कार्यालय इतना बड़ा भवन बनाया है, आपको नगर निगम में नहीं मिलेगा, मेरी नगर पंचायत है इतनी जैसी। हमने क्या क्या नहीं किया है, हमने बहुत कुछ किया है। और मैं आ, कभी फोन मेरा कभी स्विच ऑफ नहीं होता है, आप कभी कर लेना, मैं मेरा फोन आधी रात में मैं बजेगा तो मैं उठाऊंगा।
ये हमेशा की है मेरी आदत। अब तो मैं पद
आप मेरे साथ कई बार चर्चा में रहे पवन जी, आपने हर बार बीजेपी जिंदाबाद के नारे लगाए।
जी
आपको अफसोस है कि आपका टिकट, आपका अफसोस है कि टिकट काट दिया आपका?
बिल्कुल लगाए,
दुख होता है आपको?
बहुत अफसोस है, बहुत दुख होता है, बहुत दुख होता है भाई साहब।
जिस पार्टी के लिए आपने दिन रात एक किया, पार्टी को सींचा, आपको अफसोस है?
जी जी जी, बहुत अफसोस है, बहुत अफसोस है। पार्टी ने मेरे साथ अच्छा नहीं किया। एक परिवार से जब कोई बच्चा अलग जाता है और उसके साथ दुर्व्यवहार होता है, उस बच्चे को फिर भी पीड़ा होती है कि मेरा परिवार मेरे से छूट गया।
कोई ऐसी याद है आपको पार्टी की जिसके लिए आपने लड़ाई लड़ी हो? ये कुछ जिस तरह से आपने इतना संघर्ष किया पार्टी के लिए,
बहुत किया है, बहुत किया है, बहुत संघर्ष किया मैंने।
कोई ऐसी याद आपको जो आज, आज भी दिल को तसल्ली देते, मैंने इस पार्टी के लिए इतना सब कुछ किया, इतनी लड़ाई लड़ी पार्टी के लिए।
मैंने, मैंने यहाँ पार्टी को, मैंने यहाँ पार्टी को ज्यादा नहीं तो 25-30 चुनाव लड़ा दिए हैं। ज्यादातर चुनाव हम जीते हैं। मैं ज्यादातर विधानसभा संयोजक, विधानसभा प्रभारी, विधानसभा का फला, दूसरे विधानसभाओं में गया हूँ, वहां मैंने अपनी महत्वपूर्ण भूमिका जो मेरे से बन सकती है वो मैंने की है। लालकुआं में चेयरमैन मैं और मेरी पत्नी दो ही बार भाजपा आज तक जीत पाई है। मैं और मेरी पत्नी नहीं तो कांग्रेस हमेशा जीतती है। ये भी एक उपलब्धि है। ये कांग्रेस को हराने के लिए हमने मेहनत की होगी। दूसरा, बीजेपी को हमने स्थापित किया है लालकुआं में। बीजेपी नहीं तो थी कहाँ यहाँ।
अच्छा, ये बात जब मैं लाल कुआँ गया तो ये बात भी पवन जी आप भावुक हो रहे हैं। पवन जी
जी जी,
मैं जानता हूँ बहुत भावुक क्षण है आपके लिए। और पवन जी, मैं जब भी इस बात का जिक्र हुआ, लाल कुआँ भी हम लोग गए तो हमने ग्राउंड जीरो पर जो मुआयना किया तो ये बात सामने आती थी कि जो बीजेपी के कार्यक्रम होते थे, भले ही विधायक एक्टिव ना हो, लेकिन विधायक एक्टिव नहीं थे, लेकिन पवन चौहान जो है इस तरह के कार्यक्रम जो है खुद फ्रंट पर आकर आयोजित करवाते थे। मैं इसलिए
मैंने Uttarakhand हमारा संस्कार संस्कृति के लिए दुनिया में अलग उसकी पहचान है। Uttarakhand में उत्तरायणी बहुत धूमधाम से मनाई जाती है, ऐतिहासिक होता है। इस क्षेत्र में हल्द्वानी को छोड़ करके कहीं उत्तरायणी मेला नहीं होता था। मेरी पत्नी के कार्यकाल में मेरी घोषणा थी, हमने उत्तरायणी मेला जबरदस्त शुरू किया, ऐतिहासिक मेला बागेश्वर की टक्कर में हम लेकर के आए। ये ये हमारी पहचान है। और उसके बाद में हमारे पड़ोस में भी होना लगा, एक अच्छा हुआ न, बिंदु खत्ता में भी होता है, हल्दूचौड़ में होता है, शांतिपुरी में होता है, लेकिन उसकी धुरी, उसकी नींव रखने वाले हम हैं, मैं और मेरी धर्मपत्नी और गोविंद सिंह जी जो शिक्षा मंत्री थे वो।
मैंने इसलिए जिक्र किया था पवन जी, वही।
यही तो हमारी पहचान है। हमने लोहड़ी मेला एक सीमित बनता था, हमने उस उत्तरायणी के साथ लोहड़ी को भी ऐतिहासिक और बहुत विशाल स्वरूप में बनाया। ये हमारी पहचान है। हम इसलिए अलग हैं। हम हम कोई भी धार्मिक हो, किसी तरह का कार्यक्रम हो, उसमें बढ़ चढ़ के हिस्सा लेते हैं। चाहे वो मेरी विधानसभा से दूर भी होगा तो मैं एक मिनट के लिए वहां भी पहुंचता हूं। हम लोगों का काम क्या है? हम लोग जनता से जुड़ने का यही तो तरीका है, जनता की सेवा करने का ये तरीका है। और यहाँ लोग जीतने के बाद में अपने घर में लोगों को पहचानना बंद कर देते हैं। हमने जीतने के बाद में अपना विस्तार किया था, लोगों से पहचान बढ़ाई थी, ये हमारी पहचान है।
अच्छा, नवीन दुमका का टिकट क्यों कटा, आपको क्या लगता है?
चावला साहब सर, मैं मैं वही तो कह रहा हूं, अगर, अगर नवीन दुमका में कमी थी तो दूसरे को देते, नवीन दुमका बढ़िया थे तो उनको देते।
नहीं, वजह आपको क्या, आपको क्या लगता है उनका टिकट क्यों कटा?
अब वो पार्टी ने क्या सोचा होगा मैं नहीं कह सकता, लेकिन अब उस बारे में मेरा बहुत ज्यादा ऐसा दृष्टिकोण मेरा कुछ नहीं है जो मैं ये कह पाऊं कि मैं उनका टिकट इसलिए कटा। मैं
पवन जी, आप भावुक हो रहे थे। मैं ये चाहूंगा, मेरी एक अपील है आपसे कि लालकुआं की आवाम इस वक्त आपको सुन रही है और आ, लालकुआं की आवाम को मैं चाहूंगा कि आप एड्रेस करें, लेकिन उससे पहले आप बीजेपी नेताओं को क्या संदेश देना चाहेंगे इस मंच से?
जी, बीजेपी नेताओं का Uttarakhand वालों को देना चाहता हूं कि इस देश में नरेंद्र मोदी और अमित शाह और हमारे पूर्व जो चाहे अटल जी और आडवाणी जी जो भाजपा चलाते थे, वो भाजपा को Uttarakhand में भी रहने दिया जाए। या कार्यकर्ताओं का अपमान ही सम्मान करें। कार्यकर्ता को बीजेपी कुछ देती नहीं है, उनका शोषण ना करें। मेरा यह संदेश है। मेरे जैसे कार्यकर्ता जो जन्मजात से भाजपा ही होकर के, मेरे को कांग्रेस का 2003 जब मैं चेयरमैन बना, माननीय नारायण दत्त तिवारी जैसे विशाल पुरुष ने मेरे से कहा था आप कांग्रेस ज्वाइन कर ले, हम आपको निगम का चेयरमैन बना के कैबिनेट का दर्जा देंगे। मैंने तब भी वो लालच में नहीं आया था। मेरे जैसा कार्यकर्ता, उसका ये हाल है। और 2012 से मैं दावेदार हूं, मेहनत करता हूं रात दिन, जनता मेरे साथ खड़ी है। मैं जबरदस्ती टिकट मांग के भाजपा के दम पर चुनाव नहीं, भाजपा के दम पर और अपने दम पर चुनाव जीतना चाहता हूं, चाहता था। अब तो मैं अपने दम पर जीतूंगा।
इस वक्त लालकुआं की जनता आपको सुन रही है, क्योंकि आपने अपने संघर्ष के जीवन को बताया।
जी।
जब आप खुद 2013 में चेयरमैन थे तब उस वक्त नारायण दत्त तिवारी का आपको फोन आया, आपने कहा कि मैंने तब भी कांग्रेस को चार में, तब भी आपने जो है कांग्रेस ज्वाइन नहीं की, तब भी एक लंबी लड़ाई लड़ी, इतना लंबा संघर्ष किया पार्टी के लिए।
चार में, 2004 में नहीं, बिल्कुल जी।
लालकुआं की जनता आपको सुन रही है, क्या कहना चाहेंगे लालकुआं की जनता को?
मेरी जनता मेरे साथ खड़ी है। मेरा निवेदन है कि मैं जनता आपके द्वारा यहाँ विधायक का चुनाव क, लड़ने के लिए आया हूँ और जिस तरह का आपने मेरे को आज तक हौसला और जीत, मैं कभी हारा नहीं हूँ। इस जनता के द्वारा लालकुआं के क्षेत्र ने और लालकुआं विधानसभा के लोगों ने सब मेरे साथ लगते हैं और इस बार भी मेरे को भरपूर वोटों से जिताएंगे और मैं वास्तव में भारी मतों से जीतने जा रहा हूँ। माननीय HarishRawat जी को हराने जा रहा हूँ। ये मेरे लिए बहुत बड़े सौभाग्य की बात
लेकिन पवन जी, मेरे पास अभी मैसेज आया फोन में, इस वक्त लाइव देख रही है लालकुआं की जनता, आ, मैसेज आया मेरे पास, मैसेज ये आया कि पवन जी अपना नॉमिनेशन वापस ले लेंगे, आप लिख के ले लीजिए।
है। हेलो
पवन जी, मेरे पास अभी मैसेज आया, उसमें लिखा हुआ है मैं लालकुआं से हूं और आप मुझसे लिख कर ले लीजिए, पवन जी अपना नॉमिनेशन वापस ले लेंगे।
जी, कोई बात नहीं, अब जब तक सोचता ही है व्यक्ति, हर व्यक्ति को लगता है यार पीछे ना हट जाए, सोचता है, कोई बात नहीं
आप पीछे तो नहीं हटेंगे?
उसमें तो। और जब वो, अरे गोस्वामी को बता दे यार, मैं डिबेट चली, फोन ना करे मेरे को बार।
पवन
जी, तो वो ऐसा सोचते हैं, ठीक सोच रहे हैं।
पवन जी आप पीछे तो नहीं हटेंगे?
नहीं नहीं, मैं चुनाव लड़ रहा हूँ और जीत रहा हूँ तो मैं पीछे क्यों हटूंगा? अगर मैं खाली मैं मैं पार्टी को दिखाने के लिए, डराने के लिए अगर नॉमिनेशन कर रहा होता तो पीछे हटता ना।
आप भावुक क्यों?
आज तो मेरी जनता मेरे साथ मजबूती से खड़ी है, मैं क्यों हटूंगा? मैं चुनाव जीत रहा हूं, मैं क्यों हटूंगा?
आप भाव पवन जी, मैं आखिरी सवाल आपसे, आप भावुक क्यों हुए?
जी
कौन सी ऐसी याद आ गई आपको पार्टी की?
देखिए, मैंने कहा ना, एक परिवार को छोड़ने में कितनी तकलीफ होती है, वही है।
आपको अफसोस है?
आज भारतीय जनता पार्टी के लोग जब नॉमिनेशन करने आया था भाजपा का वो कैंडिडेट, सब लोग मेरे से मिल करके गए, क्योंकि सब मेरे को चाहते हैं, सब मेरे को चाहते हैं, सब यहाँ मेरे ऑफिस में आए, मेरा कार्यालय यही है तहसील के पास, सब मेरे से मिल करके गए और सबने लगा बहुत अफसोस है हमें, हमारा ऐसा नेता, हमारा आदर्श चला गया। सबने बहुत अच्छा बोला मेरे लिए, सब आए, सब।
पवन जी, मैं जानता हूँ ये आपके लिए बहुत मुश्किल वक्त है और आपने बहुत पार्टी को सींचा है, पार्टी को खड़ा किया है, बहुत भावनात्मक आपका रिश्ता रहा पार्टी के साथ और ये फैसला लेना आपके लिए बहुत मुश्किल होगा, मैं जानता हूँ। आपने News World India के लिए वक्त निकाला पवन जी, बहुत बहुत शुक्रिया, शुभकामनाएं आपको, बहुत बहुत शुक्रिया।
धन्यवाद सर, धन्यवाद सर।
तो ये थे हमारे साथ पवन चौहान, जिनका कहना यह है कि किसी भी कीमत पर कदम पीछे नहीं खींचूंगा। इतना तय है कि अब कदम आगे उठा लिया है, लड़ाई होकर रहेगी, HarishRawat बनाम पवन चौहान, नुकसान पहुंचेगा भाजपा को, यह दावा पवन जी कर रहे हैं। लेकिन अब देखते हैं धरातल पर लालकुआं की लड़ाई कहां जाकर रुकेगी, लेकिन इतना तय है कि बागियों ने टेंशन जरूर बढ़ा दी। फिलहाल मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, जय Uttarakhand.